ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कंडीशनल Statement की फर्स्ट कंडीशनल Statement. ठीक है, फर्स्ट कंडीशनल Statement. ठीक है, तो फर्स्ट कंडीशनल Statement का क्या लिख रहे थे हम, सिंटैक्स। सबसे पहले आपने लिखना है इफ, ठीक है, ये बिल्कुल इसी तरीके से, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। इसमें आएगा आपका कंडीशन या एक्सप्रेशन। ठीक है, कंडीशन लिख सकते हैं इसके अंदर या एक्सप्रेशन लिख लें, दोनों बातें सही हैं, कुछ भी लिख सकते हैं इसमें। कंडीशन या एक्सप्रेशन एक ही बात है। उसके अलावा इसमें यहाँ पर आपका क्या होगा, code to be executed, code to be executed. ये इसी तरीके से अपने पास आप लोग लिख लीजिए। ये हमारी फर्स्ट कंडीशनल Statement का सिंटैक्स है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको ये चीज़ मिल जाए तो ये काम ये काम कर लो। ठीक है, ठीक है, अगर लाइट आ रही है तो क्या करो, कपड़े प्रेस कर लो। ठीक है, अगर स्ट्राइक नहीं है तो जॉब पे जाओ। ठीक है, समझ आ रही है बात? ठीक है, तो ये हमारी इस तरह की कंडीशंस बनेंगी जो हम अपने प्रोग्राम को देंगे। किस तरह से, इसकी एग्जाम्पल भी कर लें। तो ये हमारे पास क्या है, सिंटैक्स। इस चीज़ के अंदर ये याद हो जाना चाहिए सबको, इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं करेगा, किसी चीज़ को आगे पीछे आपने नहीं करना होगा। अगर आपका सिंटैक्स गलत हो गया तो आगे कुछ भी प्रोग्राम लिख लें, कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, फर्स्ट पहली चीज़ क्या सही होना चाहिए आपका, सिंटैक्स सही होना चाहिए। सिंटैक्स में कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, सब लोग इस बात को समझ लें अच्छी तरीके से। अगर ये ऐसा है तो ऐसे ही है, इसमें आप अपनी मर्जी से कुछ चेंज नहीं कर सकते। हाँ, प्रोग्राम अब आप इसकी बेस पे जो चाहे बना लें। देखिए अभी हम बनाते हैं प्रोग्राम, प्रोग्राम हम बनाते हैं कि इफ़, ठीक है, मैंने एक वेरिएबल बनाया dollar A is equal to ten और dollar B is equal to five. ठीक है, ये मेरा क्या है, एक प्रोग्राम। मैंने कहा if dollar A बराबर हो जाएगी इसके डॉलर बी के, तो क्या कर दो, इको Variable A is equal to variable B. कुछ समझ में आई बात यहाँ पे? ठीक है। अब ये चीज़ मेरे पास, ये Statement कब रन होगी? जब मेरी ये कंडीशन सही होगी। जब मेरी ये कंडीशन सही होगी। अच्छा, इज इक्वल टू और डबल इज इक्वल टू का डिफरेंस क्लियर है? अगर इज इक्वल टू की बात होती है तो वो है असाइनमेंट ऑपरेटर। ये कौन सा ऑपरेटर है? असाइनमेंट। और डबल इक्वल टू की बात होती है तो ये कौन सा ऑपरेटर है? कंपैरिजन ऑपरेटर है। तो ये कंपैरिजन ऑपरेटर है। मैं यहाँ पे कंपेयर कर रहा हूँ दो वेरिएबल्स को। मैं ये कह रहा हूँ कि डॉलर ए वेरिएबल है जो कि बराबर है डॉलर बी के। अगर ये बात सही है तो ये चीज़ इको करवा दो, प्रिंट करवा दो, नहीं तो अदरवाइज कुछ भी नहीं दिखेगा। ठीक है, समझ में आती है ये बात सबको? कंट्रोल एस, ठीक है, एफ ट्वेल्व, तो रिजल्ट कुछ आएगा? नो रिजल्ट, कोई रिजल्ट नहीं आएगा। ठीक है, कोई रिजल्ट नहीं आएगा। लेकिन मैं अगर वेरिएबल बी को भी टेन कर दूं तो क्या रिजल्ट आएगा?
Equal to
तो ये है प्रोग्राम, तो ये है प्रोग्राम, इसको कहते हैं कंडीशन कि अगर ये चीज़ इसके बराबर है या ये काम इसके बराबर है तो ये कर लो। ठीक है, क्लियर है यहाँ पे बात? ऐसे ही होता है। ठीक है, जब फॉर एग्जांपल आप लोग देखते होंगे काफ़ी सारे प्रोग्राम कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो उसमें बहुत सारी एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, तो उन एप्लीकेशन में कुछ इसी तरीके की कंडीशंस लग रही होती हैं। ठीक है, जो कि एक दूसरे को एक दूसरे से कंपेयर कर रही होती हैं और आगे का रिजल्ट दिखा रही होती हैं। फॉर एग्जाम्पल आप एक फॉर्म सबमिट करते हैं, ये टिक टिक नहीं कीजिए, एक फॉर्म आप लोग सबमिट करते हैं तो उसके अंदर वो फॉर्म कब सबमिट होता है? जब तमाम वैल्यूज़, जब तमाम जो फील्ड्स होती हैं वो फील्ड होती हैं, तो उस वक्त वो फॉर्म सबमिट होता है और उससे पहले सबमिट नहीं होता। तो यहाँ पर भी क्या है? कंडीशन। तो यहाँ पर भी ऐसी जगहों पे भी कंडीशन लगती है। तो हमने यहाँ पर एक छोटी सी कंडीशन बनाई इस तरह की। अच्छा देखें, अब मैंने एक वैल्यू को क्या कर दिया? स्ट्रिंग। अभी रिजल्ट क्या आएगा? हाँ, सेम आएगा।
सेम आएगा
क्यों सेम आएगा? इसलिए सेम आएगा कि टाइप की बात नहीं कर रहा है।
टाइप की बात नहीं
हमने कहा था डबल इज इक्वल टू और ट्रिपल इज इक्वल टू में ये डिफरेंस है कि double is equal to data type को चेक नहीं करता, जस्ट वैल्यू को चेक करता है कि दोनों साइड पे टेन है तो रिजल्ट क्या आएगा? ट्रू। और अगर ये ट्रू हो गया, ये कंडीशन मेरी ये Statement ट्रू हो गई तो ये Statement चल जाएगी। अगर मेरी ये कंडीशन ट्रू हो जाती है तो ये Statement चलेगी। अगर यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा तो ये अंदर इसके नहीं जाएगा। ये अंदर कब जाएगा? जब ये ट्रू हो जाएगी। तो अभी ये ट्रू होगी फॉल्स होगी?
ट्रू है सर।
अभी ये ट्रू होगी क्योंकि ये डेटा टाइप को चेक नहीं कर रहा।
नहीं कर रहे।
ठीक है, समझने पे कंसंट्रेशन रखा करें। ठीक है, अगर मैं यहां पे ट्रिपल इज इक्वल टू लगा दूं
फॉल्स।
तो अब क्या होगा, अभी कोई रिजल्ट नहीं आएगा क्योंकि डेटा टाइप दोनों की, ये तीसरा इज इक्वल टू जो है ये डेटा टाइप को भी चेक कर रहा है, और इसका क्या मतलब है, रिजल्ट आपके पास क्या आएगा, हम्म, फॉल्स आएगा, ठीक है।
फॉल्स आएगा।
तो ये चीज Statement आपकी नहीं रन होगी, नहीं चलेगी, ठीक है, क्लियर है।
Yes sir.
यहां पे किसी का कोई सवाल, कोई चीज छोटी सी भी जो समझ में नहीं आई हो?
सर ये डबल कोट लगाने से भी आता है पता नहीं।
ये डबल कोट से हम स्ट्रिंग बनाते हैं किसी भी चीज़ को, ये तो पता होगा, ठीक है।
ये तो पता है।
अच्छा देखें, होता ये है कि हमारे पास कंपैरिजन ऑपरेटर हमने पढ़े, कंपैरिजन ऑपरेटर मैंने अभी बताए थोड़ी देर पहले, कंपैरिजन ऑपरेटर कौन-कौन से होते हैं? एक बताया हमने डबल इक्वल टू, एक बताया हमने ट्रिपल इक्वल टू, ठीक है, एक हमने बताया ग्रेटर देन, ठीक है, एक हमने बताया लेस देन, ठीक है, एक हमने बताया ग्रेटर देन इक्वल टू, ठीक है, एक हमने बताया लेस देन इक्वल टू, एक हमने बताया नॉट इक्वल टू, ठीक है। तो ये सब क्या है आपके पास? कंपैरिजन ऑपरेटर। इसका मतलब ये होता है कि आपके लेफ्ट साइड और राइट साइड की वैल्यू बराबर है या नहीं। इसका मतलब ये होता है कि, लेकिन ये डेटा टाइप को चेक नहीं करेगा, ठीक है, ये सिर्फ ये देखेगा दोनों साइड पे 10 है या नहीं, ठीक है। और अगर बराबर होगा तो रिजल्ट क्या आएगा, आपकी कंडीशन ट्रू हो जाएगी। और ये क्या चेक करेगा, ये डेटा टाइप को भी चेक करेगा, ये कहेगा कि डेटा टाइप भी सेम होनी चाहिए। ये data type double equal to data type को चेक नहीं करता, जबकि triple is equal to data type को चेक करता है। अच्छा, ग्रेटर देन यानी कि पहली वाली वैल्यू बड़ी है बाद वाली वैल्यू से, ठीक है, उस, ठीक है, फिर ये आपके पास उसी तरीके से लेस देन हो गया, ग्रेटर देन इक्वल टू बड़ी हो या बराबर हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहां पे लिखा 5 और यहां पर भी लिखा 5, तो ये बड़ी तो नहीं है लेकिन बराबर है, तो रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू, तो चल जाएगी। इसी तरीके से यहां पे मैंने 5 लिखा और यहां पे 5 लिखा, 5 जो है छोटा है या बराबर है 5 के, छोटा तो नहीं है लेकिन बराबर है 5 के, ठीक है। इसी तरीके से 5 is not equal to 5, 5 5 के बराबर नहीं है, फॉल्स आएगा, ठीक है। तो ये बात समझ में आती है आप लोगों को। तो हम कभी भी कंपेयर, जब भी कंपेयर करते हैं तो हम कंपैरिजन के लिए क्या करते हैं, क्या करते हैं भाई, ये काम करते हैं, ठीक है। क्लियर है ये सबको? कंपैरिजन के लिए ये तमाम ऑपरेटर्स यूज करते हैं। जब भी एक साइड को दूसरी साइड से कंपेयर करेंगे तो क्या करेंगे, कंपैरिजन ऑपरेटर यूज करेंगे। और कंपेरी जी
सिंगल is equal to लगाएं इफ के अंदर, सिंगल इज इक्वल टू, ये ट्रिपल लगे हुए हैं ना, के अंदर फंक्शन में।
क्या, कहां सिंगल इजी, यहां पर
जी इसकी जगह सिर्फ एक ही हो इक्वल टू।
ए को, इसका मतलब क्या हुआ मुझे बता दो, मुझे इसका मतलब बता दो।
इक्वल मतलब
मुझे इस, इसका मतलब हुआ डॉलर ए को डॉलर बी असाइन कर दो। ये कंडीशन तो नहीं हुई, या ये कंडीशन है? ये कंडीशन है, ये बात, ये कंडीशन है, ये कंडीशन नहीं है। आपने यहां कंडीशन बनानी है। इसके अंदर आपने क्या लिखना है, इसका सेंटेक्स कुछ इस तरह से, मैंने एक्सप्रेशन लिखा है ना, मैं इसको अदर वर्ड में कंडीशन लिख देता हूं ताकि आपकी समझ में बिल्कुल क्लियर रहे बात। आपने इसके अंदर क्या लिखना है, कंडीशन लिखनी है, ठीक है, ठीक है। अगर ये चीज मिलेगी, ठीक है, तो मैं वहां जाऊंगा, अगर मुझे सैलरी मिलेगी तो मैं जॉब पे जाऊंगा, इंटर्नशिप पे तो मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है, सही है, समझ में आती है बात ये। तो आपने इसके अंदर क्या रखनी है, हमेशा कंडीशन रखनी है। यहाँ पे कंडीशन आएगी और कंडीशन आपके इन कंपैरिजन ऑपरेटर्स से आएगी, ठीक है, इन कंपैरिजन ऑपरेटर्स से ही आप कंडीशन बनाएंगे। क्लियर है बात सब लोगों को? ठीक है, तो सबको यूज कर लेते हैं वन बाय वन, इस तरह से ये नहीं होगा, ठीक है। तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू या फॉल्स? ट्रू आएगा, गुड। तो इसके अलावा सेकंड हम यूज कर लेते हैं, if dollar A dollar B के, रिजल्ट क्या आएगा इसका,
False.
हम्म,
Sir false है।
रिजल्ट क्या आएगा इसका, फॉल्स आएगा, ठीक है, यानी कि नहीं चलेगा। इसका रिजल्ट क्या आएगा, फॉल्स। इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू, ठीक है। तो सेकंड बना लेते हैं, इफ अगर डॉलर ए बड़ा हो डॉलर बी से, तो क्या करा दो, इको करा दो dollar A is greater than, dollar A is greater than variable B. तो आंसर क्या आएगा आपके पास, हम्म, फॉल्स आएगा, पहले वाली Statement चल रही है, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको, अब क्या होगा, चल भाई, ग्रेटर देन डॉलर ए बड़ा है या बराबर है, ये ऐसे चलेगा, ठीक है, ऐसे नहीं चलेगा। ये इको लगाया मैंने, आप तो रहा है variable A is greater than variable B. अब वो हट गया ना, वो हम देख नहीं रहे, ये ऊपर वाली लाइन हट गई, Statement चेंज हो गई, हम दरअसल देख नहीं रहे Statement. अब ये नहीं लिखी हुई आ रही है Statement, क्या लिखी हुई आ रही है आपके पास, A is greater than variable B. अब फर्स्ट वाली नहीं चल रही है, अब आपके पास ये चल रही है। आप इसको चाहे ये भी कर दें तब भी आपके पास वो चलेगी Statement. हमने उस वक्त देखा नहीं, देखें क्या आ रहा है, variable A is greater than variable B, variable A बड़ा है वेरिएबल बी से। अब ये नहीं चल रही, इक्वल टू वाली Statement नहीं चल रही है, कौन सी Statement चल रही है, ग्रेटर देन वाली, ठीक है। अच्छा, अब इसी तरीके से हम बना लेते हैं if dollar A is less than dollar B, dollar A छोटा है डॉलर बी से, is variable A is less than variable B, छोटा है नहीं है, तो मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको 5 कर दूं, तो अब ये चलेगी Statement.
No sir, false.
अब ये वाली Statement चलेगी, ये वाली Statement चलेगी, ये वाली Statement चलेगी, कोई सी भी नहीं चलेगी।
No sir.
कौन सी चलेगी, सिर्फ ये चलेगी, variable A is less than variable B. समझ में आ रही है ये बात आपको? अच्छा, अब एक और Statement बनाते हैं, इफ डॉलर ए बड़ा है या बराबर है किसके, डॉलर बी के, is equal to और, uh, is greater than, greater than और equal to variable B, variable A is greater than और इक्वल टू वेरिएबल बी, बड़ा हो या बराबर हो, बड़ा है बराबर है तो कौन सी चलेगी, फर्स्ट वाली ही चलेगी, ठीक है।
No sir, false.
तो देखें फर्स्ट वही चल रही है लेस देन वाली, तो मैं इसको बराबर कर देता हूँ 5 5, बड़ा तो नहीं है लेकिन क्या है, बराबर है। अच्छा, अब और भी कोई सी चल गई, कौन कौन सी चल गई और देखो, अब हमारे पास ये चल गई इक्वल टू वाली चल गई क्योंकि ये बराबर भी है, और ये वाली भी चल गई, ये भी चल गई, ये भी चल गई और ये भी चल गई, बड़ा भी है और बराबर ही। अब कितनी चल गई हमारे पास, 3 चल चुकी हैं। Variable A is equal to variable B, ठीक है, समझ में आई बात। उसके बाद variable A is equal to variable B, इसमें भी मैंने यही लिखा था, एंड डेटा टाइप भी लिखना था मुझे, और variable A is greater than और इक्वल टू वेरिएबल बी। अच्छा, अब मैं यहां पे करता हूं कि इसको 15 कर देता हूं। अब कौन सी चलेगी, सिर्फ अब भी दो चलेंगी, एक ये चलेगी ग्रेटर देन वाली और एक ये चलेगी, ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल टू, यानी कि अब दो चलेंगी मेरे पास। देखें variable a is greater than variable b, यानी कि एक चल गई वो ग्रेटर देन वाली, और सेकंड मेरे पास चल रही है variable a is greater than और इक्वल टू वेरिएबल बी। इस वक्त मेरे पास कितनी कंडीशंस रन हो रही हैं? दो कंडीशन का रिजल्ट ट्रू आ रहा है। कंडीशन तो सारी चल रही हैं, लेकिन ट्रू कितनी आ रही है इस वक्त? दो आ रही हैं। समझ में आ रही हैं ये बातें? ओके, अच्छा जी, अब मजीद इसमें चलते हैं आगे। Variable a is less than और equal to variable b, dollar a छोटा है या बराबर है डॉलर बी के। मैं अगर इसको छोटा कर दूं, फॉर एग्जांपल वन कर दूं, तो अब मेरे पास कौन-कौन सी स्टेटमेंट चलेंगी इसमें? एक तो ये चलेगी और एक ये चलेगी, ठीक है। अब भी दो चलेंगी, variable a is less than variable b और variable a is greater than, अच्छा मैंने ये चेंज नहीं किया, variable a is less than और equal to variable b. Clear है बात? बराबर होगा तब चलेगा। अच्छा, अब मैं दोनों को बराबर कर देता हूं। अब बताएं कौन कौन सी स्टेटमेंट्स चलेंगी। ये वाली चलेगी, चलेगी ये, ये भी चलेगी, ये वाली चलेगी Statement, ये भी चलेगी, ये चलेगी, नो ये नहीं चलेगी, ये चलेगी, ये भी नहीं चलेगी, ये चलेगी, ये चलेगी, बड़ा है या बराबर है, छोटा है या बराबर है, ये चलेगी, यानी कि ये चलेगी एक दो और तीन और एक चार। अब ये चार स्टेटमेंट्स मेरे पास रन होंगी, ठीक है। देखें चार Statement चली हैं। Variable a is equal to variable b पहली, variable a is equal to variable b यानी कि वो डेटा टाइप भी सेम है उसकी, फिर variable a is greater than और इक्वल टू वेरिएबल बी यानी कि तीसरी, और variable a is less than और इक्वल टू वेरिएबल बी, सिर्फ बराबर होने की वजह से चल रही है, ठीक है। चार, क्लियर है। अब हम बात करते हैं इसमें नॉट इक्वल टू की, ठीक है। Dollar a is not equal to dollar b, तो बल a is not equal to variable b, चलेगी ये Statement? हाँ नहीं चलेगी, क्योंकि हमने दोनों को बराबर रखा हुआ है। मैंने इसको कर दिया फॉर एग्जाम्पल सेवन, डॉलर ए बड़ा है, कौन कौन सी चलेंगी? एक ये चलेगी, एक ये चलेगी, दो, और एक नॉट इक्वल टू चलेगी।
देखें variable a is greater than variable b, variable a is greater than और इक्वल टू वेरिएबल बी, और variable a is not equal to variable b। समझ में आई है आपको तमाम? कोई सवाल किसी का कंफ्यूजन यहाँ पे जिनमें से कोई सी भी कंडीशन समझ में नहीं आई हो आपको? और ये आप लोगों के तमाम कंपैरिजन ऑपरेटर भी यूज़ हो गए, कंपैरिजन ऑपरेटर भी यूज़ हो गए आपके, और हमने एक कंडीशनल Statement भी समझ ली, यानी कि एक साथ हमने दो चीज़ें सीख ली। ठीक है, ठीक है, ठीक है। मैं स्क्रीन अपनी रिलीज़ करता हूँ, आप लोग इसको एक बार ट्राई करके देखें।